नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त रवि ध्वंसी आपका स्वागत करता हूं अपने चैनल Ravi Tech Studio में। तो दोस्तों आज का वीडियो लेके आया हूं, वैकेंसी आई है ट्रेड अप्रेंटिस की Electronic Corporation of India Limited में। तो आज के इस वीडियो में कवर करूंगा क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, सिलेक्शन कैसे होना है और क्या कट ऑफ मार्क्स हैं और कहां पे आपकी पोस्टिंग होगी। तो जो जो नए साथी मेरे इस चैनल पे पहली बार पधारे हैं, please do subscribe to my channel and don't forget to press the bell icon. कि ज़्यादातर वीडियोस मैं लाता रहता हूँ करियर काउंसलिंग पर, job opportunities available in private sector as well as government sector. तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ऑन स्क्रीन, यहाँ पे ज़्यादातर जो वीडियोस आप देख रहे हैं apprentice opportunities, engineer training, executive training post in different organisation, इसी पे वीडियोस आ रहे हैं। Government, air force, Indian navy की वैकेंसी इसके ऊपर आ रहे हैं। तो ये सारे के सारे वीडियोस आप यहाँ से देख सकते हैं। इसके अलावा आप प्लेलिस्ट के अंदर जा सकते हैं, जहाँ पे आप डिफरेंट काइंड ऑफ वीडियोस मिल जाएंगे। एकेडमिक कंटेंट हैं, इंजीनियरिंग रिलेटेड सब्जेक्ट, मैकेनिकल और एरोस्पेस से रिलेटेड। वहीं पे जनरल स्टडीज़ के भी आपको एक प्लेलिस्ट मिल जाएगी, जनरल अवेयरनेस पे आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी। तो डिफरेंट काइंड के all academic content, general knowledge, career counselling, government job exam से related videos इस चैनल पे आप देख सकते हैं। You can also follow me on Twitter, you can follow me on Instagram as well as on Facebook. तो चलिए साथियों स्टार्ट करते हैं आज का कारवां। तो this is the notification which has been notified by the Electronic Corporation of India Limited, जो अपने आप में एक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एंटरप्राइजेस है और जिसका हेडक्वार्टर हैदराबाद में है, जैसा कि सब जानते हैं। तो ये अपने ये एक पीएसयू है जिसके एक डिपार्टमेंट जिसे कहते हैं डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी, इसमें ट्रेड अप्रेंटिस के लिए वैकेंसी आई है। और this is the mass recruitment I must say, and it's a golden opportunity for all those who have done ITI and also who have done diploma in engineering. So this uh, table, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, इस टेबल में वैकेंसीज दी गई हैं। Serial number one as electrician trade पचास वैकेंसी हैं, जिसमें कि चौबीस जनरल कैटेगरी के लिए, तीन इकोनॉमिक वीकर सेक्शन के लिए, वो भी general part of general is also will coming here. OBC के लिए फोर्टीन वैकेंसीज, एससी जिसे हम कहते हैं schedule caste eight vacancies, schedule tribe के लिए चार वैकेंसी, टोटल मिला के पचास वैकेंसी इलेक्ट्रीशियन के लिए हो गई। इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक में हंड्रेड, फिटर में पचास, आर एंड एस सी में दस, एम एम बी में वन, टर्नर के लिए दस वैकेंसी है, मशीनिस्ट के लिए दस वैकेंसी जो आप देख पा रहे हैं। करस्पॉन्डिंग सब डिविजन्स दी गई हैं एज पर दी रिजर्वेशंस।
मशीनिस्ट ग्राइंडर के लिए तीन वैकेंसी हैं, एम एम टूल मेंटेनेंस के लिए दो वैकेंसी है। तो आइटम नंबर वन से लेकर नाइन तक के लिए जो स्टाइपेंड जो मिलेगा per month, consolidated stipend per month आपको मिलेगा आठ हज़ार पचास, eight thousand fifty rupees per month for this post. अब आइटम नंबर टेंथ टू सिक्सटीन इनके लिए आपका जो है स्टाइपेंड सात हज़ार सात सौ बनता है। इसमें आते हैं कारपेंटर पाँच post, computer operator and programming assistant C O P A twenty post हैं इसमें, diesel mechanic, plumber, S M W, welder, painter, ये ये टोटल मिला के दो सौ चौरासी वैकेंसी आई हैं ट्रेड अप्रेंटिस की, जिसमें कि जनरल कैटेगरी के एक सौ तैंतालीस, वहीं पे इकोनॉमिक वीकर सेक्शन के लिए पंद्रह पोस्ट, ओबीसी के लिए सतहत्तर, एससी के लिए तैंतालीस और एसटी के लिए इक्कीस पोस्ट रिजर्व हैं। तो इसमें दो तरह की हैं, आइटम नंबर वन से लेकर नाइन तक यह आपका हो रहा है आठ हज़ार पचास के स्टाइपेंड के साथ में, वहीं कारपेंटर से लेकर पेंटर तक सात हज़ार सात सौ पर मंथ आपको कंसोलिडेटेड स्टाइपेंड मिलेगा। और ये टोटल जो दो सौ चौरासी वैकेंसी है इसमें बारह जो वैकेंसी हैं वो रिजर्व हैं पर्सन विद बेंचमार्क डिसेबिलिटी के लिए, जो कि भरी जानी है। अब इसमें एज की बात कर लेते हैं, जैसा कि ये अप्रेंटिस है तो इसमें मिनिमम जो एज है अठारह साल की होनी चाहिए इकतीस अक्टूबर 2022 को। Upper age limit general category के लिए पच्चीस साल की, ओबीसी में अगर आप पढ़ते हैं तो अट्ठाईस साल की, एससी एसटी के लिए तीस साल रखी गई है। अप्रेंटिस पीरियड कितना होगा, एक साल की अप्रेंटिस ट्रेनिंग है ये। टेन्योर जो अप्रेंटिस स्टूडेंट के लिए एक साल का है, जो कि स्टार्ट होगा ये प्रोग्राम नवंबर 2022 से। एसेंशियल क्वालिफिकेशन जैसा कि मैंने बोला था, इसके तो आईटीआई चाहिए, ITI pass certificate from NCVT certificate किसी भी रिस्पेक्टेड ट्रेड में जिसके लिए आप अप्लाई कर रहे हैं। सिलेक्शन कैसे होना है, कैंडिडेट जो बुलाए जाएंगे they will be called on ITI marks merit. सत्तर परसेंट जो सीट हैं वो एंगेज की जाएंगी गवर्नमेंट आईटीआई स्टूडेंट से और तीस परसेंट सीट हैं जो प्राइवेट आईटीआई स्टूडेंट से भरी जाएंगी। ये क्लियर इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको नोट डाउन कर लें। सत्तर परसेंट सीट जो है वो गवर्नमेंट आईटीआई स्टूडेंट के लिए हैं, तीस परसेंट सीट जो है प्राइवेट आईटीआई स्टूडेंट के लिए हैं। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो होगा वो होगा बीस अक्टूबर से लेकर अट्ठाईस अक्टूबर के बीच में। एग्जैक्ट डेट आपको बता दी जाएगी ईमेल के जरिए, जो भी शॉर्टलिस्टेड होंगे उनको। और इसलिए जो ईमेल आईडी जो आप यहाँ पे फिल करोगे वो जीवित होनी चाहिए, अपनी खुद की ईमेल आईडी होनी चाहिए, जिससे कोई भी नोटिफिकेशन आता है, इंटीमेशन आएगा, वो ईमेल के जरिए आपके आप तक पहुंचेगा। अब venue of document verification already mention कर दिया गया है, Electronics Corporation of India Limited, Corporate Learning and Development Centre, Nalanda Complex, G T F I Road, E C I L Hyderabad five triple zero six two. This is the address where you will be going for document verification after you are getting shortlisted based on your ITI marks.
तो ये तो रिलेटेड हो गया एलिजिबिलिटी। आप जनरल कंडीशंस इसमें क्या क्या हैं, आप अप्लाई करने से पहले अपना कैंडिडेचर, आप एलिजिबल हैं कि नहीं श्योर कर लें, उसके बाद ही अप्लाई करें। डिग्री ऑफ डिसेबिलिटी, जो पर्सन विद बेंचमार्क डिसेबिलिटी में रिजर्वेशन लेना चाहते हैं उनकी डिग्री ऑफ डिसेबिलिटी चालीस परसेंट उससे ज़्यादा होनी चाहिए। जो भी क्वालिफिकेशन है वो सारे के सारे Indian institute recognise by appropriate saturated authority से होने चाहिए। Only online registered application form will be accepted. कहने का मतलब आपको ऑनलाइन ही भरना है इसका फॉर्म। एप्लीकेशन जो है रिजेक्ट हो सकता है किसी भी स्टेज में, रिक्रूटमेंट प्रोसेस जब चल रहा हो, अगर आपने कोई भी फॉल्स इन्फॉर्मेशन इसमें दी या फिर फोर्ज्ड डॉक्यूमेंट वगैरह लगाए तो पता चलता है तो आपका कैंडिडेट कैंसिल कर दिया जाएगा। कैंडिडेट को बताना पड़ेगा अपना एक जनरेटेड एप्लीकेशन नंबर। जब भी आप इससे रिलेटेड कोई क्वेरी करते हैं, ईमेल करते हैं, तो अपना एक रजिस्ट्रेशन नंबर मिलेगा आपको एप्लीकेशन का। एप्लीकेशन नंबर आपको मेंशन करके कोई भी इंक्वायरी कर सकते हैं। और जो भी इंक्वायरी करेंगे आप, उसकी जो इंक्वायरी होगी केवल और केवल ईमेल आईडी के जरिए होगी। जो आप ईमेल आईडी मेंशन करेंगे Application Form में, उसी ईमेल आईडी से आपको नोटिफाई किया जाएगा। अब इसमें जो एच पॉइंट है इसमें क्लियर बोल दिया गया है, electronic corporation of India limited के पास में राइट हैं, वो इसको कैंसिल भी कर सकती है, रेस्ट्रिक्ट कर सकती है या फिर बढ़ा भी सकती है, मॉडिफाई कर सकते हैं सिलेक्शन प्रोसेस को अगर रिक्वायरमेंट आई तो। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें, वैकेंसी भी बढ़ सकती हैं, घट सकती हैं। कोई भी लीगल प्रोसीडिंग्स इस मैटर से होती हैं वो सारे के सारे हैदराबाद में ही होंगी, तेलंगाना स्टेट में। ईसीआई किसी भी चीज़ के लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं है। नेटवर्क इंटरनेट रिलेटेड डिफिकल्टी अगर आप ऑनलाइन अप्लाई कर रहे हैं तो अपना ये खुद की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, आपको करना है ऑनलाइन अप्लाई, उसके लिए ईसीआई रिस्पॉन्सिबल नहीं है। किसी तरह की कोई जुगाड़ नहीं लगाओगे आप, कैनवासिंग नहीं चलेगी, वरना अगर पता चलता है तो आप कैंडिडेट कैंसिल कर दिया जाएगा। कैंडिडेट जो ऑलरेडी ट्रेनिंग ले चुके हैं कहीं पे भी एक साल की, वो प्लीज़ अप्लाई ना करें इस पोस्ट के लिए, क्लियरली मेंशन्ड है। कैंडिडेट अगर सिलेक्टेड होते हैं वे ट्रेनिंग से विड्रॉ नहीं कर सकते, ये क्लियरली यहाँ पे मेंशन्ड है। अगर वो किसी तरह का ऐसा कोई रीजन है जो कि आउट ऑफ कंट्रोल है उनके हैंड से, तभी ही अप्लाई, तभी आप विड्रॉ कर सकते हैं। अदरवाइज अगर सिलेक्टेड हो गए तो आपको ट्रेनिंग ज्वाइन करनी पड़ेगी, और जब वो ट्रेनिंग करोगे तो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे आपको काम करना है और एक कॉन्ट्रैक्ट फिल करवाया जाएगा। अगर आप बीच में छोड़ते हैं तो आपका मनी आपको नहीं मिलेगा। अगर आप कंप्लीट कर लेते ट्रेनिंग, जो मनी आपको वहाँ पर विदहोल्ड कर दिया जाएगा वो आपको दे दिया जाएगा। जिनने जो भी अप्रेंटिस हैं जो कंप्लीट कर लेंगे अपनी ट्रेनिंग, राइट, आ, वो पूरे के पूरे N C B T Y test करा कंडक्ट कराया जाएगा, उसके थ्रू जाएंगे, जिसे कहते हैं प्रोफिशिएंसी डिजिग्नेट ट्रेड में। जब उसको पास कर लेते हैं तो एक सर्टिफिकेट ऑफ प्रोफिशिएंसी ट्रेड दिया जाएगा नेशनल काउंसिल द्वारा। इसकी एक ट्रेनिंग करोगे एक साल की, उसके बाद में टेस्ट किया जाएगा, उसके बाद में एक सर्टिफिकेट भी आपको मिलेगा।
अब इसमें अप्रेंटिस एक्ट कहता है, इसमें जो भी एंगेजमेंट होगा अप्रेंटिसेस का वो as per the apprentice act 1961 से होगा। और यहाँ पे एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे मेंशन कर दिया गया है, कंपनी की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है आपको प्लेसमेंट देने की, वो केवल केवल आपको ट्रेनिंग देंगे। अप्रेंटिस जो हैं जो आप कंप्लीट कर लेते हैं उसके बाद आप क्लेम नहीं कर सकते जॉब ECIL में। अगर इन फ्यूचर वैकेंसी आती है तो रेगुलर मोड के जरिए ही आपको एंट्री मिल सकती है। जैसे कि ECIL बहुत, बहुत ही प्रोटेक्ट, प्रोटेक्टेड एरिया है, तो वहाँ पर किसी भी तरह का इलेक्ट्रॉनिक गैजेट नहीं आप ले जा सकते और ये सारी की सारी चीज़ें अपने रूम पे छोड़ के जाया करोगे जब आप वहाँ पे काम कर रहे हैं। तो फिजिकल फिटनेस टेस्ट जो है सर्टिफिकेट वो आपको देना पड़ेगा, ठीक है, असिस्टेंट सर्जन से सर्टिफाई करा के। और residence of all district of Telangana state are eligible to apply. यहाँ पे एक चीज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट मेंशन कर दी गई है, जो तेलंगाना स्टेट के जितने भी ज़िले हैं उनके लोग एलिजिबल हैं इस पोस्ट को अप्लाई करने के लिए। और अप्लाई कैसे करना है आपको, स्टेप नंबर वन, कैंडिडेट जो भी हैं जिनने पास कर लिया आईटीआई, ऑलरेडी उनके पास रिक्वायर्ड स्किल है, वो अप्लाई कर सकते हैं directly going on W W dot apprenticeship India dot gov dot in. फिर वहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन करना है उस पोर्टल पे, वहाँ से एक रजिस्ट्रेशन नंबर जनरेट होगा जिसको आपको फिल करना है, ठीक है। फिर आपको W W dot E C I L dot co dot in में जाना है, ठीक है। वहाँ पे जाने के बाद करियर को सिलेक्ट करना है, ई रिक्रूटमेंट सेलेक्ट करना है। उसके बाद एक फॉर्म निकलेगा, उसको आपको भरना है। सारी डिटेल भरने के बाद रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करने हैं, सॉफ्ट कॉपी, फोटो, सिग्नेचर भी अपलोड करने हैं। सारी सारी डॉक्यूमेंट आप तैयार रखें in soft form, soft copy form जिसका अपलोड करना है, ठीक है। इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज़ बोल दी गई है, candidate who have registered MSD apprentice portal are required to submit their online application through ECIL website, right. तो जिनने रजिस्टर कर लिया है एमएसडी अप्रेंटिस पोर्टल पे, उसके बाद आपको आना है और रजिस्ट्रेशन नंबर लेके और ECIL की वेबसाइट पे जाके आपको अप्लाई करना है। और अप्लाई करने की डेट भी फिक्स हो गई है, 27 सितंबर से एप्लीकेशन स्टार्ट हो गया सुबह 10 बजे से, और 10 अक्टूबर के शाम 4 बजे तक आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। तो आपके पास सफिशिएंट टाइम है, तो well before the last minute इसके लिए अप्लाई कर लें। और जो भी एप्लीकेशन होगा वो ऑनलाइन होगा, क्लियरली बोल दिया गया है, ठीक है। और कैंडिडेट उसके बाद में उसका प्रिंट आउट ले लेंगे, ठीक है। Registration online application form with system generate application number, serial number and आपको नोट डाउन कर लेना है एप्लीकेशन सीरियल नंबर। जब भी आप कोई कम्युनिकेशन करेंगे तो ये सीरियल नंबर आपको मेंशन करना पड़ेगा। और दोबारा से भी रिप्रिंट ले सकते हैं ऑनलाइन Application Form का जब भी आप चाहेंगे लास्ट डेट से पहले पहले।
एप्लीकेशन रिजेक्ट हो सकता है किसी भी स्टेज पे, अगर ये पाया जाता है आपकी इन्फॉर्मेशन इनकरेक्ट है या फिर आपने फोर्स डॉक्यूमेंट वगैरह लगा के शॉर्टलिस्टिंग करवाई है तो आपको कैंडिडेचर कैंसिल कर दिया जाएगा। किसी भी तरह का टी ए डी ए नहीं दिया जाएगा अगर आप अटेंड करने आ रहे हैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, ठीक है। अपना खुद का अरेंजमेंट करना है। सिमिलरली जब आपकी ट्रेनिंग होगी तो खुद का रहने खाने का अरेंजमेंट करना है, ट्रांसपोर्ट का भी इस ट्रेनिंग के दौरान ये नहीं, ये भी आपको प्रोवाइड नहीं किया जाएगा। और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में जितने भी आप डॉक्यूमेंट अभी दे रहे हैं ऑनलाइन Application Form में, वो सारे के सारे डॉक्यूमेंट आपके पास में होने चाहिए। आपका कास्ट सर्टिफिकेट, आपका आधार कार्ड, ड्राइविंग लाइसेंस या कुछ भी इनमें से हो सकता है। ओरिजिनल सर्टिफिकेट के साथ जब आप आ रहे हो, category certificate S C S T O B C जो भी रिलेट करते हैं वो सारा का सारा न्यू बना होना चाहिए, विद इन वन ईयर और सिक्स मंथ के बीच में बना होना चाहिए। अभी इंपॉर्टेंट डेट्स नोट कर लें, सत्ताईस सितंबर से स्टार्ट हो चुके हैं इसके रजिस्ट्रेशन, लास्ट डेट है दस अक्टूबर शाम के चार बजे तक। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का टेंटेटिव डेट दे दिया गया है बीस अक्टूबर से लेकर अट्ठाईस, और जब आपकी ज्वाइनिंग होनी है, ज्वाइनिंग फॉर्मेलिटी होंगी इकतीस अक्टूबर तक, और अप्रेंटिस ट्रेनिंग स्टार्ट हो जाएगा फर्स्ट नवंबर ट्वेंटी ट्वेंटी टू से। कितने शॉर्ट ड्यूरेशन है उसमें आपका सिलेक्शन होना है। अब इसमें एक चीज़ बोल दी गई है, देखिए क्वेश्चन टू ऑल कैंडिडेट्स, कुछ लोग हैं जो कि बोलते हैं ECIL में उनकी जुगाड़ है तो उनके चक्कर में ना पड़ें, आपको शॉर्ट लिस्टिंग करने के लिए भी पैसा मांग सकते हैं, तो किसी को पैसा ना दें, अन्यथा आप चीट हो जाएंगे, क्योंकि इसमें किसी तरह का पैसा नहीं चलता है शॉर्ट लिस्टिंग के लिए, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में भी कोई पैसा नहीं लगता है, तो प्लीज़ इससे बच के रहें। किसी भी तरह का इसमें चेंजेस आएंगे इस नोटिफिकेशन में तो वेबसाइट पे आते रहेंगे, तो वेबसाइट को विजिट करते रहेगा रेगुलरली। ये एड्रेस नंबर है, आप इसको नोट डाउन कर लें। तो this is the golden opportunity for all those candidates who have already passed the ITI in these different trades. तो दो सौ चौरासी वैकेंसी हैं, गोल्डन अपॉर्चुनिटी साथियों, please grab it and I wish you all the best. तो दोस्तों जो जो नए साथी मेरे चैनल पे आए हैं, please do subscribe this channel, don't forget to press the bell icon. तो आज के लिए इतना ही, मिलता हूं अगले वीडियो में एक नए अपडेट के साथ। तब तक नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।